फेस पे होने वाले दाग धब्बे, झाइयाँ, पिंपल्स के निशान तो आजकल एक समस्या बनी है, लेकिन उससे भी बड़ी समस्या ये है कि फेस पे कम उम्र में भी रिंकल्स, फाइन लाइंस देखने को मिल रहा है और इससे मेरी काफ़ी सारी बहनें परेशान हैं कि इसको कैसे कंट्रोल किया जाए। मार्केट में बहुत सारे ऐसे क्रीम मिल जाएंगे जो कि दावा करते हैं कि इसको यूज करने से स्किन प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा, जो भी दाग धब्बा है, झाइयाँ है, झुर्रियाँ है, रिंकल्स है, हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा इसको यूज करने से। लेकिन सच बताऊं तो फेस की समस्या को ख़त्म करने के लिए घरेलू उपाय से अच्छा कुछ भी नहीं है। चाहे आपके फेस पे दाग धब्बा हो, झाइयाँ हो, रिंकल्स की समस्या हो, फेस पे बारीक लकीरें दिखना शुरू हो गया हो, तो घरेलू उपाय से अच्छा कुछ भी नहीं है। आज आप लोग के साथ एक ऐसा पैक शेयर कर रही हूँ जो कि आपके फेस पे मैजिक की तरह काम करेगा। अब आप लोग बोलेंगे कि आप तो सिर्फ इस समय potato face pack क्रीम शेयर कर रही हैं, तो जी हाँ, इस टाइम मैं पोटैटो का क्रीम और face pack अपने फेस पे बहुत ज़्यादा यूज कर रही हूँ और मुझे जो रिजल्ट मिल रहा है मैं बहुत खुश हूँ। तो आप लोग के साथ शेयर करना तो बनता है, आप लोग मेरे फैमिली हो। ये पोटैटो जितना खाने में स्वादिष्ट होता है उससे कई गुना ज़्यादा हमारे फेस को चमकाने में काम करता है। तो इसे कैसे बनाना है वीडियो पर आप लोग बने रहिए। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए मैं एक कच्चा आलू ली थी, उसको धुलकर उसका छिलका मैं हटा ली हूँ। हटाने के बाद इसको मैं कद्दूकस कर ली हूँ, ठीक है। इसका रस हमें चाहिए तो इसे कद्दूकस कर ली हूँ। आप इसका पेस्ट भी बना सकते हैं। जो तरीका बता रही हूँ उसी तरीके से आपको फॉलो करना है, ठीक है। अगर आपका स्किन डल हो गया है, निखार कहीं गायब सा हो गया है, फेस पे ब्राउन स्पॉट दिखना शुरू हो गया है, तो ये रेमेडी आपके फेस पे मैजिक की तरह काम करेगा, खोया हुआ निखार वापस आएगा। पोटैटो हमारे स्किन को पूरी तरह से ब्लीच कर देता है, जो कि दाग धब्बा होता है, झाइयाँ होता है, उसे बिल्कुल खत्म कर देता है और स्किन लूज हो रहा है उस पर भी काम करता है। जो इसमें स्टार्च होता है लूज स्किन पे काम करता है। मतलब ये फेस पे जब आप लगाना शुरू कर देंगे तो जो आपको रिजल्ट मिलेगा आपको यकीन नहीं होगा। तो इसे बनाना कैसे है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि इसका मैं रस निकाल ली हूँ। इसका रस निकालने के बाद आपको पाँच मिनट के लिए रख देना है, ठीक है, ताकि जो इसमें स्टार्च है वो अलग हो जाए और उसका ऊपर का जूस अलग हो जाए। तो आप लोग देख सकते हैं कि जो पानी था वो अलग हो गया है, उसे मैं एक खाली बाउल में निकाल ली। जो स्टार्च वाला आलू का रस है उससे बनेगा face pack, और जो खाली जूस है उसमें मैं पाँच से छः बूंद नींबू ऐड करके इसको मैं साइड में रख दे रही हूँ। इसको कैसे यूज करना है, नींबू यूज करने से क्या होगा कि ये आलू का रस काला नहीं पड़ेगा। तो इसको लास्ट में मैं बताऊंगी कि इसको कैसे यूज करना है। तो आप लोग से बस इतना ही रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि वीडियो पर बने रहिए।
आप लोग देख सकते हैं कि कितना सारा इसमें स्टार्च है जो कि स्किन को टाइट करता है। आलू में जो स्टार्च पाया जाता है उसमें भरपूर मात्रा में कसाव होता है। यही कसाव आपके फेस पे आएगा। जब आप इस पैक को लगाएंगे तो स्किन को पूरी तरह से टाइट कर देगा। जो फेस पे बारीक लकीरें दिखना शुरू हो गया है उसको भी कंट्रोल करेगा। इस रेमेडी को थोड़ा और अच्छा बनाने के लिए इसमें मैं एक चम्मच भर के ऐड की हूँ चावल का आटा। आप लोग को पता है कि चावल का आटा भी फेस पे किस तरह से काम करता है, स्किन को टाइट करता है। आधा चम्मच ऐड कर रही हूँ शहद, ये भी स्किन को पूरी तरह से टाइट करता है, दाग धब्बे को रिमूव करता है। मतलब जो आज का face pack होने वाला है आपके फेस पे जादू की तरह काम करेगा। इसमें मैं आधा चम्मच ही ऐड कर रही हूँ नींबू का रस। आप नींबू के रस को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन आलू का रस और नींबू का रस मिलके आपके फेस पे ब्लीच की तरह काम करेगा। तो आपकी स्किन को सूट करता हो तो नींबू का रस आप इसमें ज़रूर ऐड करिएगा। अब इन सारा सामग्री को अच्छे से मिक्स कर लेना है स्पून की सहायता से। लेकिन आप लोग देख रहे हैं कि जो ये पैक है थोड़ा सा टाइट लग रहा है, तो इसमें क्या मिक्स करना है, जो आलू का रस था साइड में मैं रखी थी, एक चम्मच मैं इसमें डालकर अच्छे से और मिला लूँगी ताकि ये पैक थोड़ा सा पतला हो जाए। आप लोग के कमेंट को देखते हुए इस रेमेडी को मैं बना रही हूँ, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग इस वीडियो पर अपना प्यार दीजिएगा। आप लोग का बहुत सारा कमेंट आ रहा था कि मेरा स्किन लूज हो गया है, अभी मेरा एज कम है लेकिन फेस पे झुर्रियाँ दिखना शुरू हो गया है, ब्राउन स्पॉट दिख रहा है। तो आप लोग के लिए इस वीडियो को मैं शेयर कर रही हूँ। तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, ताकि मुझे पता चल जाए कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आया हो। अब बहुत सारे लोग वीडियो यहीं से छोड़कर चले जाएंगे, लेकिन आप लोग को एक बात बता दूं कि जब तक आधा अधूरी जानकारी आप लोग लेंगे आपको पूरा रिजल्ट नहीं मिल पाएगा। तो face pack बन गया है, चलिए देख लेते हैं कि कैसे लगाना है। तो इस पैक को पूरे फेस पे अच्छे से लगा लेना है। लगाने से पहले आपका स्किन बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, ठीक है। फेस पे ना ही कोई मेकअप होना चाहिए, ना ही कुछ भी, मतलब स्किन बिल्कुल क्लीन रहेगा तभी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो अभी तो मैं फेस वॉश करके ही बैठी हूँ। फेस को खूबसूरत और यंग बनाने के लिए घरेलू नुस्खा से अच्छा कुछ भी नहीं होता है। जो आप लोग महंगे से महंगे मार्केट से केमिकल वाला प्रोडक्ट लाते हैं और उसे यूज करते हैं, कुछ टाइम के लिए तो आपको लगता है कि हाँ ये काम कर रहा है, लेकिन बाद में स्किन को पूरी तरह से डैमेज कर देता है, जो कि फेस पे दिखना शुरू हो जाता है। दाग धब्बा आखिर क्यों होता है, ब्राउन स्पॉट फेस पे होता क्यों है, उसका सबसे बड़ा रीजन है ज्यादा से ज्यादा ब्यूटी प्रोडक्ट का यूज करना। आज अभी से कम करिए, कुछ ही दिनों के बाद आप देखेंगे कि जो भी दाग धब्बा है लाइट होने लगेगा और आपका स्किन पहले की तरह हो जाएगा। तो जितना हो सके आप अपने फेस पे नेचुरल चीजों का यूज करिए। तो आप लोग मेरे हाथ में चोट देख रहे होंगे, लेकिन उसके बाद भी मैं आप लोग के लिए वीडियो बना रही हूँ। तो आप लोग से बस इतना ही रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो इस तरीके से पूरे फेस पे लगा लेना है। लगाकर आपको सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए छोड़ना है, ठीक है। और हफ्ते में दो से तीन बार तो आपको जरूर लगाना है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि स्किन लूज हो रहा है, अभी एज कम है, तो आप हफ्ते में तीन से चार बार इस पैक को ज़रूर लगाइए। जो भी स्किन प्रॉब्लम है, दाग धब्बा है, ब्राउन स्पॉट है, ख़त्म हो जाएगा। तो फ्रेंड अभी आप लोग देख सकते हैं कि 15 मिनट छोड़ने के बाद ये जो पैक था 50 परसेंट सूख गया है। तो आपको क्या करना है कि जो आलू का रस बचा था उसे पूरे फेस पे लगाकर इस पैक को गीला कर लेना है, ठीक है। इसलिए मैं उसको साइड में रखी थी। तो जहाँ पर पैक सूख गया है वहाँ पे गीला कर लीजिए। गीला करने के बाद आपको दो मिनट के लिए मसाज करना है। मसाज करना बहुत ज़रूरी है इस पैक को लगाने के बाद, वो भी बिल्कुल हल्के हाथ से, क्योंकि इसमें चावल का आटा पड़ा है तो बिल्कुल हल्के हाथ से ही आपको मसाज करना है। इस पैक को हर एक स्किन टाइप के लोग यूज कर सकते हैं, हर एक एज के लोग भी यूज कर सकते हैं, चाहे आपका एज जो भी है आप इस रेमेडी को यूज कर सकते हैं अपने फेस पे। बस आपके स्किन को नींबू का रस नहीं सूट करता है तो आप उसे स्किप कर सकते हैं, ठीक है। एक आलू आपके फेस पे क्या कमाल कर सकता है बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है। मेरे वीडियो को आप लोग देखा करिए, अच्छी अच्छी जानकारी आपको देखने को मिलेगी। और कोई भी वीडियो अच्छा लगता है तो ज्यादा से ज्यादा उसे शेयर करिए आप लोग। तो पूरे फेस पे इस तरीके से हल्के हाथ से मसाज करना है, ठीक है। मसाज करने के बाद आप इसे ठंडे पानी से धुल लीजिए। उसके बाद से आप अपने फेस पे मॉइस्चराइजर का भी यूज कर सकते हैं, एलोवेरा जेल भी लगा सकते हैं। मतलब स्किन को ऐसे नहीं छोड़ना है, कोई भी पैक आप लगाते हैं तो उसके बाद से मॉइस्चराइजर का यूज जरूर करें। अब बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल होगा कि इस पैक को हम कब यूज करें, रात में कि दिन में। तो आपके पास जब भी टाइम है, सुबह शाम दोपहर कभी भी यूज कर सकते हैं। लेकिन जब भी आप aalu ka face pack बनाते हैं तो एक बात को आपको ध्यान देना है कि उसे बनाकर आपको रखना नहीं है, ठीक है। बनाकर रखेंगे पाँच दस मिनट के लिए रख सकते हैं, लेकिन उसे आप फ्रिज में स्टोर नहीं कर सकते हैं। आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। आगे आपको किस टॉपिक पे वीडियो देखना है वो भी कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताइए, ताकि मुझे वीडियो बनाने में थोड़ा सा हेल्प हो सके। तो मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।